हेलो गाईज आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप अपने फोन में HDC Blink Fit कैसे इंस्ट्रॉल कर सकते हो तो सबसे पहले आप यह सभी अपस को अपने फोन में दॉलोड कर लीजिए जिसका लिंक आपको मेरी वीडियो की डिस्क्रीप्शन में मिलेगा अंप मिले कर LA वुक्षा आपको सभी अपस को एक fent करके इंस्ट्रॉल करना है है कि आप वीडियो में देख सकते हो कि मैं सबसे पहले सभी सभी को एकец करके इस्टॉल करूंगा तो आप जैसे home का बटन प्रेस करोगे तो आपको एक pop-up notification आएगा उसमें आपको remember my choice पे click करना है उसके बाद आपको htc blink fit पे click करना है आप जैसे htc blink fit पे click करोगे तो आपका जो पूरा home screen रहेगा वो बिल्कुल change हो जाएगा तो आप वीडियो में देख सकते हो कि जैसे मैं htc blink fit पे click करूँगा तो जो मेरा home screen रहेगा वो बिल्कुल htc की तरह हो जाएगा तो आप देख सकते हो कि अब मेरा पूरा change हो चुका है और यहाँ पे this is blink fit लिखके आ गया है मतलब कि मेरे phone में successfully htc blink fit install हो चुका है तो अब मैं आपको home button प्रेश करके दिखाता हूँ कि जो अंदर के सभी चीजे वो भी change हो चुकी होगी तो आप देख सकते हो कि जैसे मैं home का button प्रेश करूँगा जो मेरा dock है वो पूरी तरह से change हो चुका है बिल्कुल htc phone की तरह हो गया है तो इस तरह से आप अपने phone में htc blink fit install कर सकते हो और आप इसको customize भी कर सकते हो customize करने के लिए फिर से आपको home button प्रेश करना है home button प्रेश करने के बाद यह जो आपको plus का symbol दिखेगा उसके उपर आपको click करना है आप जैसे आप plus के button पर click करोगे तो आपको यहां पर बहुत सारे topic आ जाएंगे तो आपको जिस भी topic में interest है आप उसके उपर click कर सकते हो आप वीडियो में देख सकते हो कि यहां पर बहुत सारे topic आ चुके है तो अगर मुझे cricket के बारे में news चीए तो मैं और नीचे जाओंगा और यहां पर click bus select करूँगा तो click bus पर click करने के बाद यहां पर मुझे cricket की सारे news आ चुकी है तो मैं वहां पर plus पर click करूँगा और फिर back जाओंगा इसी तरह से अगर आपको और भी topic चीए तो आप बैक जाकर और भी topic select कर सकते हो तो आप वीडियो में देख सकते हो कि मैंने back पर click किया और मुझे technology के बारे में भी जाना है तो फिर मैं उसके उपर click करूँगा click करने के बाद फिर से उसी तरह यहां पर technology के बहुत सारे channel आ चुके हैं तो आप अपने हिसाब से सभी channel हो पर click कर दीजिए click करने के बाद आप फिर से back हो जाईए और home button प्रिस कीजिए तो उसके बाद उससे पहले आप sports में जाईए और वहाँ पर click बज़ सिलिक कीजिए जैसे आप click बज़ पर click करोगे तो वह आपके home screen पर आ जाएगा और cricket से related सारी news आपको वहाँ पर दिखाई देने लगेगी अब वीडियो में देख सकते हो जैसे मैं क्रिक बज़ पर click करूँगा तो जो मेरा home screen है उस पर ये क्रिक बज़ आ जाएगा अभी content load ले रहा है देखें आप अपडेटिंग आ चुका है इसका मतलब है जो वह क्रिक बज़ है वो अपडेट हो रहा है अब यहाँ पर cricket से related सारी news आ जाएगी तो आप इसको आराम से पढ़ सकते हो तो इस तरह से आप अपने phone में HTC Blink Fit इंस्टॉल कर सकते हो देखने के लिए धन्यवाद और ऐसे tricks के लिए प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और लाइक करें थैंक यू झाल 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 झाल